देश की एजेंसियां modi सरकार के इशारे पर काम कर रही हैं। क्या देश की एजेंसियों में बैठे हुए अधिकारी modi सरकार की कठपुतली बन गए हैं? और अगर सरकार बदल गई तो इन अधिकारियों को एक एक लाइन में खड़ा कर दिया जाएगा। देश की media को हर दिन Breaking News मिलेगी। सरकार बदलने पर बहुत कुछ बदलेगा क्या? नमस्कार, मैं हूं girraj sharma और आप देख रहे हैं Saral Talk. ये सारी बातें congress party की ओर से बाकायदा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कही गई हैं। कांग्रेस के राष्ट्रीय प्रवक्ता और media पर्सन pawan खेड़ा ने media कर्मियों के सामने साफ तौर पर कहा कि आप देखेंगे, आपको हर दिन Breaking News देंगे।
हम चुनाव के बाद क्या-क्या करने वाले हैं वो आप देखेंगे, रोज आपको Breaking News देंगे।
वे यहीं नहीं रुके, उन्होंने आगे कहा कि जो अधिकारी modi के कठपुतली बने हुए हैं, कान खोलकर सुन लें, सबको एक एक लाइन में खड़ा करके कटघरे में खड़ा कर दिया जाएगा।
अधिकारी जो इनकी कठपुतली बने हुए हैं, ये भी आज कान खोलकर सुन लें, एक-एक को कटघरे में खड़ा किया जाएगा।
मजाक बना रखा है अधिकारियों ने। कितने भी लेवल का अधिकारी हो, किसी भी संस्था का हो, कितना भी बड़ा आला अधिकारी हो, उसे कटघरे में खड़ा कर दिया जाएगा।
वो कितना ही आला अधिकारी हो, किसी भी एजेंसी का अधिकारी हो,
हम ऐसा बर्दाश्त नहीं करेंगे। जिस तरीके से एजेंसियों का उपयोग हो रहा है, दुरुपयोग हो रहा है, ये congress party किसी भी कीमत पर बर्दाश्त नहीं करेगी।
जिस तरह से इस देश में मजाक बनाया जा रहा है एजेंसीज का, वो हम बर्दाश्त नहीं करेंगे।
चुनाव बाद बहुत कुछ बदलेगा, आप सब देखेंगे।
सरकार बदलने दीजिए, बहुत कुछ बदलेगा।
दोस्तों, congress party ने जो कहा है, इस पर आपका क्या सोचना है? क्या वाकई में देश में जो एजेंसियां हैं वो गलत तरीके से काम कर रही हैं, modi सरकार के इशारों पर काम कर रही हैं? आप जो भी सोचते हैं कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दीजिए। इस वीडियो को हर जगह शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ Saral Talk के Facebook, Twitter, Telegram, Instagram page को आप जरूर फॉलो कीजिए। अंत में सभी से एक अपील है कि Saral Talk को ज्वाइन व थैंक्स बटन के द्वारा सपोर्ट कीजिए, जिससे हम और बेहतर कार्य कर सकें। नमस्कार।